आज हम लोग करेंगे एक ऐसे टूल का review जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ब्लॉगर्स के लिए, इन्फ्लुएंसर्स के लिए, डिजिटल मार्केटर्स के लिए, या वो लोग जो links को शेयर करते हैं उनके लिए। आज हम लोग बात करने वाले हैं switchy के review के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिव्यूज़ करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं switchy के बारे में। Switchy मुझे काफ़ी अच्छा टूल लगा है, मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ अपने links के लिए। इसके बारे में आज मैं डिटेल में बताऊंगा आपको, बताऊंगा मैं कैसे यूज़ करता हूँ, कैसे आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें, क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं, क्या ये आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, सब कुछ आज के इस वीडियो में। तो Switchy बेसिकली है क्या? Switchy यहाँ पर हमें मेनली चार चीज़ें प्रोवाइड कराता है। पहले तो हम यहाँ पे अपना links को शॉर्ट कर सकते हैं, दूसरा यहाँ पर रीटारगेट कर सकते हैं अपने links के थ्रू, रीटारगेटिंग एड्स वगैरह रन कर सकते हैं, एनालिटिक्स की रिपोर्ट दे देता है ये, और यहाँ पर आपको एक smart page भी मिल जाता है। ये चार मेन चीज़ें हैं इसमें। मैं ये चारों चीज़ें आपको अभी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, प्लस जो इसमें एडिशनल फीचर्स है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। प्राइसिंग की बात करूं तो ये एट प्रेजेंट आपको मिल रहा है डॉलर फोर्टी सेवन पर मंथ पे, अगर आप लोग Switchy की वेबसाइट से लोगे तो। लेकिन यहाँ पर अभी आपको एक लाइफ टाइम डील भी देखने को मिल जाएगी appsumo के ऊपर। काफ़ी टाइम से ये डील चल रही है, कब तक चलेगी मुझे उसका आइडिया नहीं है, बट एट प्रेजेंट तो है। एंड ये यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है डॉलर थर्टी नाइन से, जिसमें आपको थर्टी थाउजेंड क्लिक्स पर मंथ मिल जाते हैं। अच्छा है, अगर आप लोग स्टार्टिंग कर रहे हो तो thirty thousand is good. And बाकी सारे फीचर्स आपको सब में सेम ही मिलते हैं, बट यहाँ पर smart पेजेस होते हैं वो यहाँ पर थोड़े इंक्रीज होते जाते हैं जैसे हम लोग इनके प्लान्स अपग्रेड करते जाते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पर हमें links को कैसे जनरेट करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे लॉगिन कर लोगे Switchy के ऊपर, आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। काफ़ी clean and easy to use interface है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये फास्ट भी है। तो links को जनरेट करना काफ़ी ईजी है। जैसे मान लो ये वाला मेरा एक पेज है, मुझे इसको शॉर्ट करना है, जैसे ब्लैक फ्राइडे डील्स है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, स्विच इट पे क्लिक कर देना है आपको। एंड then यहाँ पर हमारे पास नीचे ये लिंक यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग अपना डोमेन नेम सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर मैंने जो ऐड करके रखा है वो है go Kripesh Advani dot com. आप लोग अगर आपके पास कोई शॉर्ट डोमेन नेम है तो वो भी हम लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ go dot Kripesh dot com. तो यहाँ पर हम लोग कस्टम डोमेन्स हमारे खुद के ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी कस्टम डोमेन नहीं है तो फिर यहाँ पर Switchy आपको दो डोमेन नेम्स ऑलरेडी प्रोवाइड करता है, hi dot switchy dot I O और ये स्वीवी डॉट आई ओ। तो फिलहाल के लिए मैं इसका यूज़ कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डील्स। तो ये रहा मेरा डोमेन, ये यहाँ पे बन गया है। डील्स ऑलरेडी है शायद से, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ B F deals, black Friday deals and get my new link. तो यहाँ पर ये मेरा लिंक बन गया है। इस तरीके से यहाँ पे Link Shortener वर्क करता है काफ़ी इजीली। यहाँ पर हम लोग हमारा लिंक बना सकते हैं। तो अब यहाँ पर मेरा लिंक तो बन गया है। अब मैं लिंक अपने ब्लॉग का बना सकता हूँ, किसी दूसरे आर्टिकल्स का बना सकता हूँ, या फिर कोई एफिलिएट मार्केटिंग में किसी प्रोडक्ट की कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर उसके भी यहाँ पर इसी तरीके से links वगैरह बना सकता हूँ। अब जो अगली चीज़ आती है यहाँ पर हमारे पास वो आता है कस्टमाइजेशन। links को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। ये जो इमेज है, मान लो मुझे यहाँ पर कोई और इमेज दिखानी है, मुझे इसको सोशल मीडिया पे शेयर करना है, मुझे ये नहीं दिखानी है, तो यहाँ पर मैं अपलोड कर सकता हूँ डायरेक्टली पिक्सल से या फिर पिक्साबे से कुछ ले सकता हूँ।
पिक्सल्स या पिक्साबे से भी इमेज इमेज को इंपोर्ट करके डाल सकता हूँ अगर मुझे चाहिए तो। फिर यहाँ पर जो टेक्स्ट है, मेटा डेटा है, जो भी शेयरिंग के टाइम पे दिखेगा उसको हम लोग यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। ये आपको दिखाना है कि नहीं दिखाना है, कौन सा टेक्स्ट दिखाना है, कौन सा टेक्स्ट नहीं दिखाना है, वो सारी चीज़ें यहाँ से एडिट हो जाएगी। मेटा डेटा हम लोग पूरा एडिट कर सकते हैं। देन यहाँ पर हमारे पास आते हैं यूटीएम टैग्स। यूटीएम टैग्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं अगर आप लोग गूगल एनालिटिक्स का यूज़ करते हो तो। ये आपको ये बताता है कि वो लिंक कहाँ से आया। अगर आप लोग गूगल एनालिटिक्स में जाओगे तो अगर आपको रिपोर्ट्स देखनी है, परफॉर्मेंस देखनी है, तो वो चीज़ यहाँ से आपको यूटीएम टैग से पता चलेगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे यूटीएम कैंपेन में मैं डाल देता हूँ ब्लैक फ्राइडे, मीडियम पे मैं डाल देता हूँ F B paid and source पे मैं डाल देता हूँ Facebook. Then UTM term, UTM term मतलब अगर मैं किसी पर्टिकुलर कीवर्ड को टारगेट कर रहा हूँ ये वाले एड्स रन करने के लिए तो मैं यूटीएम टर्म डाल सकता हूँ। मेनली ये तीन चीज़ें होती है, ये तीन चीज़ें हम लोग डाल सकते हैं कि कौन से कैंपेन ने कितना अच्छा परफॉर्म किया है, उससे हमें ये पता चल जाएगा। मान लो ये जो पेज है मैं इसके ऊपर यहाँ पे एड्स रन कर रहा हूँ, एड्स के लिए मैं कौन सा लिंक यूज़ कर रहा हूँ, ये बी एफ डील्स वाला। तो यहाँ पर मैं ये यूटीएम टैग्स डाल दूँगा कि मैं यहाँ पे ब्लैक फ्राइडे का कैंपेन चला रहा हूँ। तो ये वाला जो लिंक है ये मैं कहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ये मैं यूज़ कर रहा हूँ फेसबुक के ऊपर, और इसका मीडियम क्या है, फेसबुक पेड एडवर्टीजमेंट्स। ये ऑर्गेनिक नहीं रहेगा, ये पेड रहेगा। तो इससे मुझे यहाँ पर एक क्लैरिटी मिल जाएगी कि इस लिंक ने यहाँ पे कितना अच्छा परफॉर्म किया है यूटीएम टैग्स के थ्रू, तो वो मैं एनालिटिक्स में जाके देख सकता हूँ। यूटीएम टर्म अगर मैं किसी पर्टिकुलर टर्म के ऊपर टारगेट कर रहा हूँ अपने फेसबुक एड्स को, फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि I am Black Friday India, मैं इस टर्म को टारगेट कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे यूटीएम टर्म भी डाल सकता हूँ। तो मेनली ये तीन चीज़ें रहती है, देन ये फोर्थ चीज़ भी यहाँ पर हम लोग डाल सकते हैं। तो यूटीएम टैग्स यहाँ पे एनालिसिस करने में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं अगर आपके पास बहुत सारी ट्रैफिक आ रही है लिंक्स के थ्रू। देन यहाँ पर हम लोग पिक्सल्स को भी ऐड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। पिक्सल्स मतलब अगर मैं यहाँ पे ऐड अ न्यू पिक्सल पे क्लिक करूँ तो मैं यहाँ पे फेसबुक का डाल सकता हूँ, लिंक्डइन का डाल सकता हूँ, कोरा, गूगल टैग मैनेजर से मैं कोई भी यहाँ पे पिक्सल डाल सकता हूँ। और ये सारे मेरे पास ऑप्शन है पिक्सल्स को ऐड करने के। पिक्सल से क्या होगा, पिक्सल से मान लो मेरे लिंक पे किसी ने यहाँ पे क्लिक किया, मान लो मेरा ये वाला पेज है, इस पर किसी ने क्लिक किया, तो फिर मैं यहाँ पर उसको रीटारगेट कर सकता हूँ, मैं उसको एड्स दिखा सकता हूँ इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, या फिर गूगल पे एड्स दिखा सकता हूँ, यूट्यूब पे एड्स दिखा सकता हूँ। तो वो सारी रीटारगेटिंग होती है पिक्सल्स से। इसलिए अगर आप लोग मार्केटिंग में हो, एड्स रन करते हो, तो पिक्सल वाला फीचर इनका काफ़ी अच्छा है। देन हमारे पास जो अगला इंपॉर्टेंट फीचर है वो है एम्बेड विजिट का। एम्बेड विजिट के थ्रू मैं वेबसाइट्स के अंदर किसी और दूसरी वेबसाइट के अंदर अपने लिंक्स को एम्बेड कर सकता हूँ। ये सारी वेबसाइट्स में काम नहीं करता है, लेकिन नाइन्टी परसेंट ऑफ द वेबसाइट्स में ये काम कर जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर अगर मान लो मुझे कुछ शेयर करना है, लेट्स से मुझे फ्री वर्डप्रेस थीम से किसी ने मुझसे पूछा कि आपके आपके रिकमेंडेशन में बेस्ट फ्री वर्डप्रेस थीम्स बताओ, या मैंने कुछ वीडियो वगैरह बनाया है, मुझे उसको रिकमेंड करना है, मुझे वाला आर्टिकल किसी को रिकमेंड करना है, मुझे लगा कि नहीं यार ये आर्टिकल इन्होंने काफ़ी अच्छा लिखा है, मैं इसको यहाँ पे रिकमेंड करता हूँ। तो मैं यहाँ पर इसका लिंक शेयर करूँगा, लेकिन मैं यहाँ पर इसका प्लेन लिंक शेयर नहीं करूँगा, मैं इसमें यहाँ पर अपना भी कुछ ऐड ऑन कर दूँगा। क्या ऐड ऑन करूँगा वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इसका लिंक क्रिएट करूँगा, स्विच इट पे क्लिक कर दूँगा एंड देन ये यहाँ पर मेरा लिंक क्रिएट हो गया है।
जो रहेगा वो रहेगा मेरा फ्री डब्ल्यू पी थीम्स। इसको मैं शॉर्ट भी कर सकता हूँ, फ्री थीम्स भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, फ्री थीम्स कर देता हूँ मैं इसको। देन एडवांस ऑप्शंस पे जाऊँगा, देन एम्बेड पे जाऊँगा, मैं यहाँ पर इसको ऑन कर दूँगा। एम्बेड पे पहले देखेगा कि ये वेबसाइट जो है ये अलाउ कर रही है कि नहीं कर रही है, ये वाली वेबसाइट अलाउ कर रही है। इसके बाद मैं add a new embed widget पे क्लिक करूँगा एंड देन यहाँ पर मैं कोई भी एच टी एम एल या फिर जावास्क्रिप्ट कोड को एम्बेड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मुझे मेरा वीडियो डालना है तो मैं यूट्यूब का जो मेरा वीडियो है मैं यहाँ पर उसको एम्बेड कर देता हूँ। ये रहा यूट्यूब मेरे वीडियो का आई फ्रेम, यहाँ पर मैंने डाल दिया है। एंड देन मैं यहाँ पे नेम डाल देता हूँ, उसका नेम ये मेरे रेफरेंस के लिए रहेगा वाई टी होस्टिंग, ठीक है। डिस्प्ले आफ्टर, ठीक है, कहाँ पे दिखाना है वो डाल देता हूँ मैं, एनिमेशन कर देता हूँ, क्लोजिंग ऑप्शन भी दे देता हूँ मैं, देन यहाँ पर क्रिएट कर देता हूँ। स्क्रिप्ट ऐड हो गई है, कौन सा है मेरा वाई टी होस्टिंग, ये वाली स्क्रिप्ट को मैंने ऐड किया है। मैं यहाँ पर अब क्लिक करता हूँ get my new link and then यहाँ पर ये मेरा लिंक आ गया है। अब मैं इसको खोलता हूँ यहाँ पे नई इनकॉग्निटो विंडो पे, ये पेज खुल गया है और यहाँ पे देखो ये जो लेफ्ट में आया है ये आया है मेरा वीडियो, इन्हीं की वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर ये मेरा वीडियो आ गया है। तो अब मैं यहाँ पर कुछ भी क्रिएटिविटी करके मैं यहाँ पर अपने लिए भी अर्निंग कर सकता हूँ, अपनी audience को भी बढ़ा सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वीडियो दिया है कि अगर चलो फ्री थीम्स अगर किसी को चाहिए तो उसको होस्टिंग भी चाहिए होगी, तो यहाँ पर मैंने अपना होस्टिंग वाला वीडियो दे दिया। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें कर सकता हूँ। मैं बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स हैं जो काफ़ी अच्छे अच्छे लिखे हुए हैं, लोगों एक्सपर्ट्स ने लिखे हैं, मैं उसको रिकमेंड कर सकता हूँ, उसमें यहाँ पर अपने वीडियोस को पब्लिश कर सकता हूँ, या फिर मैं कुछ अपनी ईमेल जो मेरी लिस्ट है मैं उसके लिए साइन अप के लिए दे सकता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग ऐड ऑन कर सकते हैं इस तरीके से। And then creativity is your limit, आप लोग इसको किस तरीके से यूज़ करोगे। तो एम्बेड वाला फीचर यहाँ पर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। देन यहाँ पर लिंक क्लोकिंग भी रहती है। लिंक क्लोकिंग मतलब कि हमारा जो लिंक है हम लोग उसको हाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ही मैं यहाँ पर एम्बेड करता हूँ तो लिंक क्लोकिंग यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है। एंड जो ये यूआरएल आपको दिख रहा है ये एक्चुअल में इस वेबसाइट का यूआरएल नहीं है, ये मैंने इसको मास्क किया हुआ है, इसीलिए ये वाला वेबसाइट, ये वाला यूआरएल दिखेगा विजिटर्स को, उनको एक्चुअल यूआरएल यहाँ पे नहीं दिखेगा। एंड देन हमारे पास है यहाँ पर ए बी टेस्टिंग। अगर आपके पास दो पेजेस हैं तो यहाँ पर हम लोग ऐड अ डेस्टिनेशन भी कर सकते हैं कि मुझे मान लो ये वाला मैंने एक डील्स, ये वाला मेरा फ्री थीम्स वाला है, मुझे यहाँ पे दो पेजेस को टेस्ट आउट करना है, एक ये वाली वेबसाइट है, एक और दूसरा लिंक है, मैं यहाँ पे पचास परसेंट इधर भेजूंगा, पचास परसेंट उधर भेजूंगा। एंड देन वेबसाइट के ऊपर मैं अपने टेस्टिंग पैरामीटर्स लगा सकता हूँ कि कौन सी वेबसाइट पे कन्वर्जन ज़्यादा बेटर हो रहा है। अब मैं अगर यहाँ पर कुछ उसके एडिशनल ऑप्शंस के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले तो हम लोग इसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, हमारे जितने भी लिंक्स हैं उसको हम लोग डिफरेंट फोल्डर्स में यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हो उसको। देन अगर आपको कुछ नोट्स वगैरह डालना है, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वगैरह डालनी है अपनी सहूलियत के लिए, तो हम लोग वो चीज़ यहाँ पर डाल सकते हैं। We have deep linking. Deep linking is used अगर आपका कोई ऐप वगैरह है वो अगर वेब पेज ऐप के अंदर खुल रहा है तो फिर यहाँ पर डीप लिंकिंग को एक्टिवेट किया जा सकता है। आई डोंट थिंक सो कि ये वाला पेज ऐप में सपोर्टेड रहेगा। हाँ, इसमें डीप लिंकिंग नहीं है। डीप लिंकिंग जैसे मान लो मैंने एक यूट्यूब का वीडियो दिया है, यूट्यूब का वीडियो मुझे ऐप के अंदर खोलना है तो उस पर डीप लिंकिंग काम करेगी। यहाँ कोई वेबसाइट है जिसने डीप लिंकिंग इंटीग्रेट करके रखी है ऑलरेडी अपनी वेबसाइट के ऊपर, तब डीप लिंकिंग यहाँ पर काम करेगी।
देन टैग्स हैं, अगर आपको टैग्स वगैरह से सॉर्ट आउट करना है तो वो कर सकते हैं। जियो लोकेशन है, ये भी अच्छा है, पहले मैं यहाँ पर इसको डिसेबल कर देता हूँ, ठीक है। अब मान लो मेरा एक एफिलिएट लिंक है और मुझे एक इंडिया का है, एक यूएस के audience के लिए ऑफ अमेरिका, ठीक है। अगर वो लोग हैं तो वो लोग जाएंगे ब्लू होस्ट डॉट कॉम के ऊपर, और अगर यहाँ पर हैं मान लो इंडिया तो वो लोग जाएंगे ब्लू होस्ट डॉट इन के ऊपर। तो यहाँ पर मेरा लिंक तो एक ही रहेगा, मान लो मेरा जो लिंक है वो फ्री थीम्स वाला ही रहेगा, लेकिन मैं यहाँ पर अगर यूएस से आ रहा है तो वो जाएगा ब्लू होस्ट डॉट कॉम के ऊपर, इंडिया से आ रहा है तो ब्लू होस्ट डॉट इन के ऊपर जाएगा। वैसे ये वाला सेंस नहीं करता है क्योंकि एक्चुअल में फ्री थीम्स वाला है, बट मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ। देन लिंक एक्सपायरेशन है, अगर आप लोग कोई डील्स वगैरह रन कर रहे हो, अगर वो आपका ऑफर एंड होने वाला है तो हम लोग यहाँ पे लिंक एक्सपायरेशन भी सेट कर सकते हैं। देन फैविकॉन है, जो भी यहाँ पर दिखेगा वो फैविकॉन पे यहाँ पर हम लोग अपलोड कर सकते हैं। जीडीपीआर पॉपअप है, अगर आपको जीडीपीआर की रिक्वायरमेंट है तो ये पॉपअप को इनेबल कर सकते हैं। जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेंगे वहाँ पर एक पॉपअप आ जाएगा जो कि यूज़र को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अब हम लोग बात करते हैं अप टाइम के बारे में। अप टाइम यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत सारे रिव्यूज़ में कोई अप टाइम आपको कवर करता हुआ नहीं मिलेगा, क्योंकि उनको शायद से ये रियलाइजेशन ही नहीं है कि अप टाइम यहाँ पर कितना इंपॉर्टेंट होता है। अगर वेबसाइट का अप टाइम ही नहीं है, जो जिस भी link shortening service को आप लोग यूज़ कर रहे हो, अगर वो वेबसाइट ही खुद अप नहीं है, मतलब जो link shortening service है वो अगर चल ही नहीं रही है, तो आप कितने भी लिंक्स बना लो वो एक्चुअल में उसको ओपन कैसे कर पाएंगे अगर वो वेबसाइट की सर्विस ही डाउन है तो। तो यहाँ पर मैं इसका टेस्ट आउट कर रहा हूँ, हर तीस सेकंड में यहाँ पर इसका टेस्ट आउट टेस्ट आउट कर रहा हूँ। एंड पिछले टू थर्टी थ्री डेज से यहाँ पर इसकी टेस्टिंग चल रही है। जो मुझे यहाँ पर अप टाइम मिला है वो है ninety nine point eight three percent hi dot switchy dot I O के लिए, जो कि अच्छा नहीं है। इट इज़ लेस, मतलब नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन फोर के ऊपर होना चाहिए था एंड ये चीज़ यहाँ पर अच्छी नहीं है। लास्ट थर्टी डेज़ का भी नाइन्टी नाइन पॉइंट एट एट ही है। तो up time is one thing जिसको यहाँ पर इम्प्रूव किया जा सकता है। देन यहाँ पर मैं अपने सब डोमेन पे भी चेकआउट कर रहा हूँ और ये भी एक्चुअल में switchy से ही कनेक्टेड है, क्योंकि switchy ही वहाँ पर डीएनएस वगैरह रिजॉल्व करेगा। तो इसका जो अप टाइम है वो है ninety nine point six six percent, जो कि अच्छा है compare to the last one. तो आप लोग भी अपने यहाँ पे कस्टम डोमेन्स यूज़ करें, but again this can be improved. Ninety nine point nine के ऊपर होता तो ज़्यादा अच्छा होता। ये जो डाउन टाइम है इसकी वजह से एक्चुअल में मेरा रेवेन्यू लॉस हो रहा है एंड यही मेरी सबसे बड़ी शिकायत है switchy से। अब इससे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि switchy ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. देन यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग फीचर आता है switchy की तरफ से, वो है स्मार्ट पेजेस। स्मार्ट पेज यहाँ पर रिसेंटली ही लॉन्च किया गया है। ये एक लैंडिंग पेज बिल्डर है मोबाइल्स के लिए, काफ़ी अच्छा और काफ़ी ईजी टू यूज़ है। मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ से हम लोग smart पेजेस पे जा सकते हैं, यहाँ से हम लोग हमारे smart पेजेस को बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपना एक बना के रखा है go dot Kripesh Advani dot com slash about, आप लोग जाके देख सकते हैं। मोबाइल पे ये कुछ इस तरीके से दिखता है। तो ये बेसिकली अगर आप लोग इंस्टाग्राम वगैरह यूज़ कर रहे हो, आपको लिंक देना है जहाँ पर आपकी सारी services के लिंक रहेंगे तो उस पर दे सकते हैं। ये मेरा है, यहाँ पर मैंने अपने बारे में कुछ दिया हुआ है। देन यहाँ पर अपने सोशल मीडिया के लिंक्स दिए हुए हैं। देन यहाँ पर मैंने सब्सक्राइब ऑन यूट्यूब का दे के रखा है। देन यहाँ पर जो भी मेरे यूट्यूब वीडियोस पब्लिश होते हैं उस पर आर एस एस फीड लगा के रखी है मैंने कि ऑटोमेटिकली ये यहाँ पर अपडेट हो जाए जो भी नए वीडियोज़ मेरे आए हैं। देन यहाँ पे लेटेस्ट ब्लॉग आर्टिकल्स है, अगेन यहाँ पर भी आर एस एस फीड है, लेकिन ये इमेजेस नहीं ले रहा है, ये पिछले दो तीन महीने से नहीं ले रहा है। उनके आ, कुछ प्रोग्रामिंग या डेवलपमेंट में प्रॉब्लम है कि वो आर एस एस में इमेजेस नहीं ले रहा है जो उसको लेनी चाहिए। देन विजिट ब्लॉग का मैंने यहाँ पे लिंक दे के रखा है। देन यहाँ पर अगेन जो मेरा दूसरा चैनल है उसके भी यहाँ पर आर एस एस फीड मैंने लगा के रखी है। Then training programs, emails and then यहाँ पर मैंने अपने कुछ वीडियोस नीचे दे के रखे हैं। इसी तरीके से यहाँ पे smart पेजेस काम करते हैं कि हम लोग मोबाइल के लिए लैंडिंग पेजेस बना सकते हैं। अब मैं आपको बना के भी बताता हूँ कैसे बनते हैं। यहाँ पे हम लोग जाते हैं, create a new smart page पे क्लिक करते हैं। देन यहाँ पर हमें कुछ टेम्पलेट्स मिल जाती है, काफ़ी ईजी टू यूज़ यहाँ पर टेम्पलेट्स हैं। ठीक है, ये वाइट वाला देख लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर एक हेल्थ के लिए हो गया, मान लो एक हॉस्पिटल है, उनको यहाँ पे देना है। आप हॉस्पिटल की डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हो, आप लोग उनको एक smart पेज बना के यहाँ पे दे सकते हो और उनसे अच्छा खासा चार्ज भी कर सकते हो। काफ़ी ईजी है इसको ऑपरेट करना। यहाँ पर ये सारी चीज़ों को हम लोग इजीली एडिट कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे जाएंगे, ब्लॉक्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। मान लो मैं यहाँ पे एक सेल रन कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पे काउंटडाउन टाइमर चाहिए, मैंने यहाँ पे डाल दिया काउंटडाउन टाइमर। मैं यहाँ पर इसको सारी चीज़ें यहाँ से एडिट कर सकता हूँ एंड देन मैं यहाँ पर सेल का यहाँ पर नीचे लिंक दे सकता हूँ, या फिर एक कैरोसोल भी डाल सकता हूँ जहाँ पर सारी इमेजेस मेरी आएगी और यहाँ पर मैं अगेन लिंक भी उसको कर सकता हूँ अपने सेल वाले पेज से। तो काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस है, ड्रैग एंड ड्रॉप बिल्डर है, काफ़ी इजीली यहाँ पर हम लोग इसको बना सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। आर एस एस फीड है, वर्डप्रेस है, यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह डाल सकते हो। smart पेज यहाँ पर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। वो लोग चाहते तो इसको यहाँ पर एक सेपरेट प्रोडक्ट की तरह भी लॉन्च कर सकते थे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर इसको switchy के अंदर ही इंटीग्रेट किया है। जब मैंने इसको पहली बार परचेस किया था तब यहाँ पर ये नहीं था। अब ये लोग रिसेंटली ही ये वाले ऑप्शन को लेके आए हैं, अराउंड एक दो महीने पहले I think. And then यहाँ पे शेयर सेटिंग्स आपको मिल जाती है, जब अगर आपको कुछ शेयर वगैरह करना है तो। पेज एनालिटिक्स है कि कितने क्लिक्स हुए हैं, कितने यूज़र्स आए हैं, कितने कन्वर्जन्स हुए हैं, कौन कौन सी कंट्रीज़ से आए हैं। मेरे लिंक पे यहाँ पे ज़्यादा क्लिक नहीं हुए हैं, सिर्फ इंस्टाग्राम पर ही मैंने ये वाला लिंक दिया हुआ है, तो मेनली यहाँ पे इंस्टाग्राम से ही क्लिक आते हैं। एंड देन ट्विटर पे भी दिया है, तो ट्विटर पर भी आ जाते हैं। अगर आप लोग मुझे फॉलो नहीं कर रहे हो इंस्टाग्राम ट्विटर पे तो कर सकते हो। फिर यहाँ पर ब्लॉक एनालिटिक्स है। ब्लॉक एनालिटिक्स हमें ये बताता है कि ये जो ब्लॉक्स हैं उसमें से कौन सा ब्लॉक परफॉर्म कर रहा है। कि मान लो उस पर तो क्लिक्स आ रहे हैं लेकिन ब्लॉक्स पे यहाँ पे क्लिक ही नहीं आ रहे हैं। तो जो सोशल मीडिया ब्लॉक है तो इस पर कितने क्लिक्स आ रहे हैं, यूट्यूब पे मैक्सिमम आ रहे हैं, देन ट्विटर पे आ रहे हैं, देन हम लोग और नीचे जा सकते हैं, ठीक है, सब्सक्राइब ऑन यूट्यूब पे कितने आ रहे हैं। तो ये जितने भी एलिमेंट्स हमने डाल के रखे हैं उसका एनालिटिक्स हमें दिखा देता है। तो smart page is a different tool all together, लेकिन वो आपको switchy के साथ ही इंटीग्रेट होकर मिलता है and it is really good.
अब लाइफ टाइम डील जो इसकी मिल रही है मेरे हिसाब से it is one of the best out there. आप लोग जाओ, कब तक रहेगी उसकी कोई गारंटी नहीं है, और ये इतने टाइम तक इसीलिए है क्योंकि एज पर देयर टीम उनका ये कहना है कि लाइफ टाइम डील वो इतने टाइम तक इसलिए रख रहे हैं क्योंकि उनका एक बिजनेस प्रोडक्ट भी है इसी से रिलेटेड, उसके थ्रू उनको इनकम हो रही है। तो जो जनरल audience के लिए जो प्रोडक्ट है वो लोग यहाँ पर लाइफ टाइम डील के थ्रू दे रहे हैं। कब तक देंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है, एट प्रेजेंट है। अगर आपको चाहिए तो ले लो, एटलीस्ट इसका एक कोट तो ले ही लो, काफ़ी अच्छा टूल है, you won't regret it in my opinion. अब इससे पहले यहाँ पर मैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बताऊं, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज के बारे में बात करूं तो ये अफोर्डेबल है, काफ़ी ईजी है इसको यूज़ करना, इसका user interface is one of the best out there, feature packed है ये, बहुत सारे यहाँ पर आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और smart page भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो इसका अप टाइम है वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है। सबसे बड़ा जो मेजर कॉन है इस टूल का वो है इसका अप टाइम। अगर ये लोग इसका अप टाइम यहाँ पे इम्प्रूव कर दें तो it's going to be one of the best one out there. Second जो मुझे इसका कॉन लगा है वो है link analytics. Link analytics मेरे हिसाब से थोड़े और डिटेल्ड हो सकते थे यहाँ पर, काफ़ी बेसिक से यहाँ पर आपको एनालिटिक्स देखने को मिलते हैं कि इतने क्लिक्स हुए, दैट्स इट. उसके ऊपर यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है link analytics को लेकर के। तो जैसे लिंक विस्पर था, लिंक विस्पर का मैंने review किया था जो कि इंटरनल लिंक बिल्डिंग के लिए यूज़ होता है, उसका review आपको आई बटन पे मिल जाएगा। जैसे उसके एनालिटिक्स थे, अगर वैसा ही यहाँ पर भी कुछ सिमिलर आ जाए तो ये टूल यहाँ पर काफ़ी अच्छा हो जाएगा। Now coming on to the bottom line, मेरे हिसाब से अगर आप लोग मार्केटिंग कर रहे हो, ब्लॉगर हो, इन्फ्लुएंसर हो, या फिर किसी भी तरीके से links यूज़ कर रहे हो या फिर शेयर कर रहे हो, तो this is the tool that you should get. Definitely worth it है। एट प्रेजेंट जो लाइफ टाइम डील चल रही है, it is worth it, you are going to use it a lot. मैं पर्सनली इसी, इसी को यूज़ करता हूँ। जो भी मेरे आपको नीचे links मिलेंगे, जो भी affiliate links वगैरह जितने भी सारे आपको links मिलेंगे जो गो डॉट Kripesh Adwani वाले रहते हैं, वो सब यहाँ पर मेरे Switchy से ही जनरेट होते हैं। सो, मेरे हिसाब से total value for money tool है। Why do you think I am using it? So I personally use it and will highly recommend it to you all. So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.